बिहार में जहरीली शराब से लगातार मौत हो रही है। बिहार में शराबबंदी वाले कानून में कहीं ना कहीं एक बार फिर से जहरीली शराब से मौत हुई है और इसको लेकर अब बिहार में सियासत तेज हो गई है। ऐसे में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi ने ट्वीट के जरिए जो है nitish kumar से सवाल पूछा है और सीधे तौर पर उन्होंने लिखा है कि जहरीली शराब के नाम पर दलितों को थोड़ी-थोड़ी मौत क्यों दे रहे हैं, यानी धीरे-धीरे थोड़ी-थोड़ी मौत क्यों दे रहे हैं। बांट रहे हैं nitish kumar जी एक बार फिर से जनरल डॉल डॉयल के टाइप का लाइन में खड़ा करके सबको गोली मार दीजिए, आपके नफरत का आतंक हो जाएगा। जहरीली शराब से हो रही मौत को क्यों नहीं रोक सकते हैं? शराबबंदी कानून के का क्या मतलब है? कम से कम गुजरात से सब कुछ सीख लीजिए। यानी जीतन राम मांझी ने nitish kumar पर जहरीली शराब मौत पर सवाल पूछे हैं और कहा है कि धीरे-धीरे मौत क्यों दे रहे हैं, थोड़ी-थोड़ी मौत क्यों दे रहे हैं, एक ही बार लाइन में खड़ा कर कर जनरल डॉयल की तरह गोली से भून डालिए। यानी कहीं ना कहीं एक बार में दलितों को मौत के घाट उतार दीजिए nitish kumar जी। जो ढिंढोरा आप पीट रहे हैं शराबबंदी का, वो ढिंढोरा अब तो बंद कर दीजिए। बिहार में जो शराबबंदी का लगातार सरकार के द्वारा कहा जा रहा है कि बिहार में शराबबंदी वाले कानून में सफलता हो रही है, लगातार शराब माफिया को पकड़ा जा रहा है, शराब बेचने वाले को पकड़ा जा रहा है, शराब पीने वाले को पकड़ा जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी जहरीली शराब से मौत हो रही है। छठ पूजा के ऐसे त्यौहार में लोग लोक आस्था के महापर्व में जो है मना रहे थे, तो दूसरी ओर जो है सीतामढ़ी में पूरी गांव में मातम छा गया। वहीं दो दिन के बाद जो है गोपालगंज में भी जहरीली शराब से मौत हुई, लेकिन वहां पर जिलाधिकारी ने इसकी आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं की, अलग-अलग रूपों में उन्होंने मौत का कारण बताया। वहीं आपको बता दें कि सीतामढ़ी में भी छह लोगों की जानें जा चुकी है। पहले भी जहरीली शराब से कई लोगों की जानें जा चुकी है। उसको लेकर बिहार में जो है सियासत भी खूब हुई, जो है सरकार की किरकिरी होने के बाद जो है मुआवजा देने की बात कही गई, लेकिन अब कहीं ना कहीं जीतन राम मांझी ने एक बार फिर से जो है nitish kumar को ट्वीट कर निशाना साधा है और कह दिया है कि थोड़ी-थोड़ी मौत क्यों दे रहे हैं, यानी नीत-, nitish kumar पर ट्वीट के जरिए जहरीली शराब से हुए मौत पर सवाल पूछा है। अपने सहयोगी कैमरामैन सरमराज के साथ बने रहे live India har pal के लिए।